बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पर। आज की वीडियो में बात करेंगे प्रेगनेंसी के नौवें महीने की शुरुआत से ही आपको रोज़ाना कौन से ऐसे खाद्य पदार्थ खाने चाहिए जिससे कि गर्भाशय की मांसपेशियां और पेल्विक मसल्स रिलैक्स हो सकें। दोस्तों, प्रेगनेंसी के नौवें महीने में चेकअप के बाद जब डॉक्टर आपसे कहेंगी कि प्रेगनेंसी बिल्कुल नॉर्मल है, सब कुछ ठीक है और नॉर्मल डिलीवरी के चांसेस हैं, यानी कि नॉर्मल डिलीवरी हो सकती है, तो आपको वही टिप्स फॉलो करने शुरू कर देनी चाहिए जो कि मैं बहुत से वीडियो में बता चुका हूँ, जैसे कि पेल्विक एरिया यानी कि श्रोणी क्षेत्र की मांसपेशियों की मजबूती और लचीलेपन को बढ़ाने के लिए प्रेगनेंसी के आठवें महीने के आखिर से यानी कि नौवां महीना शुरू होने के साथ ही रोज़ाना वॉक करनी, टहलना, सुबह शाम की सैर करनी, घर के कुछ कामकाज करने, अगर हो सके तो देसी टॉयलेट का प्रयोग करना, उखड़ू पोजीशन में बैठना यानी कि पैरों के बाहर बैठकर झाड़ू पोछा लगाना, सीढ़ियाँ चढ़ना, स्क्वैट करनी, बटरफ्लाई एक्सरसाइज व ब्रीथिंग एक्सरसाइज की प्रैक्टिस शुरू कर देनी चाहिए। लेकिन इसके साथ साथ नौवें महीने के पहले दिन से ही प्रेग्नेंट महिला को रोज़ाना कुछ ऐसे खाद्य पदार्थ खाने शुरू कर देने चाहिए जो कि डिलीवरी को बहुत आसान बना देंगे और अगर आप ऐसा करेंगी तो नॉर्मल डिलीवरी के बहुत ज़्यादा चांसेस बढ़ेंगे। दोस्तों, ऐसे गर्म तासीर वाले खाद्य पदार्थ खाने की सलाह पुराने समय से ही बड़े बुजुर्ग देते आए हैं, जो कि काफ़ी समय से इन टिप्स को आजमाते रहे हैं। तो सबसे पहला है अजवाइन का लड्डू। प्रेगनेंसी के नौवें महीने के पहले दिन से ही आप सुबह उठकर खाली पेट सबसे पहले गर्म दूध के साथ अजवाइन का लड्डू खा सकती हैं। अजवाइन की तासीर गर्म होती है और गर्म चीज़ों के सेवन से गर्भाशय और पेल्विक मसल्स रिलैक्स होते हैं, मांसपेशियां नरम होकर ढीली होती हैं, जिससे कि शिशु को नीचे खिसकने में मदद मिलती है। नीचे की ओर आने से बच्चे का वज़न सरविक्स पर पड़ता है और इससे बच्चेदानी का मुंह जल्दी खुलने में मदद मिलती है। तिल का लड्डू, आप चाहें तो रोज़ाना तिल के लड्डू भी खा सकती हैं, क्योंकि तिल की तासीर भी गर्म होती है और इससे भी टाइट हुए मसल्स में तनाव कम होता है। गर्भाशय की मांसपेशियों को टोन करने में मदद मिलती है और वह ढीली पड़ती हैं और बच्चे को नीचे आने में मदद मिलती है। गुनगुना पानी पिएं। जैसे कि आपको पता है कि ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना प्रेगनेंसी में बहुत फ़ायदेमंद है, लेकिन आप प्रेगनेंसी के नौवें महीने से ठंडा पानी मत पिएं, क्योंकि ठंडे पानी से मांसपेशियों में तनाव आ जाता है। क्योंकि ऐसे में अगर मांसपेशियां अकड़ जाएंगी तो बच्चे को नीचे खिसकने और पेन शुरू होने में देरी हो सकती है। इसकी बजाय आप रोज़ाना गर्म यानी कि गुनगुना पानी का सेवन करें। गुनगुने पानी के सेवन से एक तो गर्भाशय की मांसपेशियां रिलैक्स होंगी और दूसरा आपको कब्ज भी नहीं होगी और आपका पेट साफ रहेगा, क्योंकि अगर आपको कब्ज रहेगी तो आपकी आंतें और गुदा मल से भरी रहेंगी जो कि काफ़ी जगह घेर लेती हैं और जिससे कि बच्चे को नीचे खिसकने में मुश्किल होती है। इसलिए इस बात का ध्यान रखें और रोज़ाना गुनगुने पानी का सेवन करें। खजूर का सेवन, आप रोज़ाना गर्म दूध के साथ खजूर का सेवन कर सकती हैं, क्योंकि खजूर भी काफ़ी गर्म होता है। अगर आप खजूर का सेवन नहीं कर सकती तो आप गर्म दूध के साथ रोज़ाना चार पाँच छुआरों का सेवन भी कर सकती हैं और यह भी सरविक्स की मांसपेशियों को ढीला करने में मददगार साबित होते हैं और इससे भी आपको बहुत लाभ होगा। ड्राई फ्रूट का सेवन, प्रेगनेंसी के आखिरी महीने से आप रोज़ाना ड्राई फ्रूट का सेवन ज़रूर करें। आप रोज़ाना पाँच बादाम व पाँच किशमिश खाएं, लेकिन आपने भीगे हुए बादाम या फिर भीगे हुए किशमिश नहीं खाने, बल्कि सूखे बादाम खाने हैं, क्योंकि बिना भीगे हुए बादामों की तासीर गर्म होती है। भीगे हुए ड्राई फ्रूट आप प्रेगनेंसी के आठवें महीने तक खा सकती हैं, लेकिन प्रेगनेंसी के नौवें महीने से आपको ये ड्राई फ्रूट सूखे ही खाने हैं। बादाम और किशमिश के सेवन से आपके शरीर को ताकत भी मिलेगी और मसल्स भी रिलैक्स होंगे। देसी घी का सेवन, आप रोज़ाना दो चम्मच देसी घी गर्म दूध में डालकर पी सकती हैं या फिर भोजन करने के दौरान दाल या सब्जी में डालकर भी देसी घी का सेवन कर सकती हैं। देसी घी में omega fatty acid, antioxidant, vitamin, खनिज व वसा होती है, जो कि प्रेगनेंसी में बहुत फ़ायदेमंद है। घी चिकनाहट लाता है, जिससे कि बच्चे को नीचे खिसकने में मदद मिलती है। देसी घी का सेवन प्रसव पीड़ा कम करने और नॉर्मल डिलीवरी में भी कारगर होता है। आप बिना दूध की चाय में भी देसी घी डालकर इसका सेवन कर सकती हैं। अदरक वाली चाय, आप रोज़ाना एक कप अदरक वाली चाय पी सकती हैं या फिर दूध में अदरक को उबालकर भी इसे पी सकती हैं। आप अदरक की चाय या दूध को घूंट घूंट करके पिएं, क्योंकि इससे धीरे धीरे मसल्स रिलैक्स होते हैं और ज़्यादा लाभ पहुंचता है। आप चाहे तो तुलसी के पत्तों की चाय भी पी सकती हैं, क्योंकि तुलसी का सेवन भी गर्भाशय में ब्लड फ्लो को एक्साइट करता है। लहसुन खाएं। आप खाली पेट लहसुन की दो कलियां खा सकती हैं। लहसुन के सेवन से आपकी आंतें उत्तेजित हो जाती हैं, जिससे आपका पेट साफ हो जाता है और बच्चे को आपके शरीर में नीचे की ओर आने के लिए जगह मिल जाती है। एक बार बच्चे का नीचे की ओर खिसकना शुरू होने पर यह आपके गर्भाशय और सरविक्स में स्थापित होने लगता है, जिससे कि आपका शरीर प्रसव के लिए तैयार होने लगता है। अंडे का सेवन, आप रोज़ाना एक या दो उबले हुए अंडे खा सकती हैं। इससे एक तो आपको भरपूर प्रोटीन मिलेगा और दूसरा अंडे की तासीर भी गर्म होती है, जो कि मांसपेशियों के तनाव को कम कर सकती है।
दोस्तों, आप रोज़ाना इन चीज़ों के सेवन के अलावा अनानास यानी कि पाइनएप्पल का सेवन भी कर सकती हैं। अनानास में विटामिन ए, सी के अलावा फाइबर, पोटाशियम, फास्फोरस और कैल्शियम काफ़ी मात्रा में पाए जाते हैं। पाइनएप्पल में ब्रोमेलैन एंजाइम होता है जो कि सरविक्स को मुलायम और नरम बना देता है, यानी कि बच्चेदानी का मुंह जल्दी ओपन करने में मदद करता है। साथ ही पाइनएप्पल का सेवन लेबर पेन को उत्तेजित करने में सहायक होता है। आप अनानास को स्लाइस में काट सकती हैं या ताज़े पाइनएप्पल का जूस भी पी सकती हैं। कच्चा पपीता, आप कच्चे पपीते का सेवन भी कर सकती हैं। कच्चे पपीते में लेटेक्स होता है जो कि यूट्रस में संकुचन यानी कि कॉन्ट्रैक्शन पैदा करने में सहायक हो सकता है। दोस्तों, अगर आप नौवें महीने से रोज़ाना ये टिप्स फॉलो करेंगी तो ये खाद्य पदार्थ लेबर प्रोसेस को समय पर शुरू करने के साथ-साथ डिलीवरी को आसान बनाने में मदद करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।